दोस्तों, नवरात्र हो चुके हैं शुरू। माता रानी आ चुकी हैं घर घर में और लोगों ने रखे हुए हैं व्रत भी। तो ऐसे में मैं भी आप लोगों के साथ व्रत में खाए जाने वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जय माता दी दोस्तों, आप सबको नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आओ देखते हैं आज की रेसिपी। तो खीरा देख के आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज की रेसिपी का मुख्य जो सामग्री है वो है खीरा। तो आज हम खीरे से ही बनाएंगे व्रत में खाई जाने वाली बहुत ही स्वादिष्ट एक रेसिपी। तो सबसे पहले हम खीरे के इस ऊपर और नीचे वाले पार्ट को कट कर देंगे। इस वाले खीरे को छीलने की ज़रूरत नहीं होती, इसे आप अच्छे से धो के पोंछ के ऐसे ही खा सकते हैं। तो सबसे पहले इस खीरे को हम कद्दूकस कर लेंगे। तो दोस्तों, जितने मैं खीरे को कद्दूकस करती हूँ, ग्रेट करती हूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो दोस्तों, आपसे बात करते हुए खीरा भी सारा घिस दिया है मैंने। तो अब इस खीरे को तो हम रख देंगे साइड में और सबसे पहले हम ले लेंगे एक बाउल जिसमें आपने आज की ये रेसिपी तैयार करनी है। दोस्तों, यकीन मानिए व्रत में तो ये स्वादिष्ट लगती ही है, आप इसे जब चाहें बना के खा सकते हैं, ये आपके खाने का स्वाद ही बढ़ाएगी। तो इसे हमने रख दिया है साइड में और अब ले लेंगे एक बाउल, जैसा मैंने कहा। इस बाउल में सबसे पहले हम डालेंगे दही। मैं बाहर की दही का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप घर की दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों ही दही से अच्छा बनके तैयार होता है, लेकिन बाहर वाली दही कुछ ज़्यादा ही गाढ़ी होती है, तो इसीलिए मैं इस दही का इस्तेमाल करती हूँ। तो ये मैंने दो बड़े चमचे भर के डाल दिया बाउल के अंदर। आपको जितना बनाना हो उस हिसाब से दही ले लें और जितनी हमने दही ली है उसकी आधी क्वांटिटी, यानी कि अगर आपने दो बाउल लिए हैं तो एक बाउल उसमें आप दूध का डाल दें। और अब दूध और दही को दोनों को बहुत अच्छे से मिक्स कर दें, जिससे कि इन दोनों में कोई लम्स ना रहे। दोस्तों, वैसे तो व्रत में बहुत सारी चीज़ें खाई जाती हैं, लेकिन जो आपको एनर्जी दे और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाए, ये कुछ ऐसी ही रेसिपी है। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, लंच में भी खा सकते हैं। यह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो सबसे पहले इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्ची। अगर आपके घर में बच्चे खा रहे हों तो हरी मिर्च का इस्तेमाल ना करें, आप उसकी जगह इसमें ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च भी डाल सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे व्रत में खाए जाने वाला सेंधा नमक और साथ में डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया और एक बार इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, ये चीज़ें हो चुकी हैं मिक्स और अब डालेंगे इसमें आज की जो मेन चीज़ है वो है ये कद्दूकस किया हुआ खीरा, जिसमें पानी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है और व्रत में भी आपको तरोताज़ा रखता है।
तो मिक्स करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह का बनके तैयार हुआ है। अभी इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करनी है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा। तो फ्रेंड्स, हम लेंगे एक चम्मच और उस चमचे से मैं आपको करके दिखाती हूँ कि ये कितना गाढ़ा बना है। बिल्कुल सारी चीज़ें आपस में बहुत अच्छे से मिल चुकी हैं। अब इसमें हम डाल देंगे ऊपर से सर्व करने से पहले भुना हुआ जीरा, यानी कि रोस्टेड जीरा पाउडर, और एक बार और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह यह हमारा खीरे का रायता व्रत में खाने के लिए जो बिल्कुल एकदम बनके तैयार हो गया है। आप इसे चाहें तो व्रत के चावल के साथ, आलू के साथ, पूड़ी के साथ जैसे चाहें खा सकते हैं। लेकिन मैं इसे सर्व कर रही हूँ कूटू की पकौड़ी और हरी मिर्ची की चटनी के साथ। आप इस रायते को नॉर्मल खाने के साथ भी खा सकते हैं, यह उस खाने का भी स्वाद बढ़ा देगा। तो दोस्तों मैं चलती हूँ, मेरी तो थाली लग के हो गई है तैयार। फिर मिलूंगी अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy, happy Navratri to all.